आज हम बनाने वाले हैं thepla, यानी वैसे तो आप गुजराती style में सुना होगा, देखा होगा, बट मैं आपको बताने वाली हूँ एक राजस्थानी तरीके से thepla कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे गेहूं का आटा। तो मैंने यह चार से पाँच कप गेहूं का, मतलब जो मेरी रिक्वायरमेंट थी उस हिसाब से मैंने आटा ले लिया है। साथ ही यहाँ पे हमने चार पाँच हरी मिर्च ले ली है और यहाँ पे आपको लेना है लहसुन की कलियाँ। इसको दोनों को साथ में मिक्स कर देंगे और हम इसे इसमें कूट लेंगे, ना कि हमें इसे एकदम ग्राइंड नहीं करना है कुछ भी, बस थोड़ा सा पेस्टल की सहायता से कूट लीजिए। और साथ में ही यहाँ पे रेड चिली पाउडर जो हमें इसमें लगने वाला है वो ऐड कर देंगे करीबन दो चम्मच। तो इन तीनों ही चीज़ों को कूट के अच्छे से मिक्स कर दीजिए। आप देख सकते हैं इस तरह से हो जाएगा। बाद में जब ये आप कंप्लीट कर लेंगे तो इसको हमें ऐड करना है आटे में। देन फिर यहाँ पे हमें ऐड करना है काली मिर्च पाउडर। इसी के साथ ऐड करेंगे हम यहाँ पे जीरा पाउडर एकदम बारीक भून के जो हमने रखा हुआ है। साथ ही यहाँ पे ऐड कर दीजिए हल्दी पाउडर। यानी ये सारी चीज़ें मैंने आधा आधा टीस्पून लिया है और ये बड़ा टीस्पून मैंने लिया है एक धनिया पाउडर, तो वो भी हमें यहाँ पे ऐड कर देना है। साथ ही यहाँ पे हम ऐड करेंगे जीरा, तो हथेली से इस तरह से इसको अच्छे से मसल के आप यहाँ पे ऐड कर लीजिए। और साथ ही यहाँ पे एक टीस्पून ऐड कर लिए अजवाइन। तो ये सारी चीज़ें आप ऊपर से आटे में डाल दीजिए। देन फिर आप यहाँ पे ऐड करेंगे कसूरी मेथी, तो हम इसे भी इसमें अच्छे से क्रश करके ऐड कर लेंगे। देन ये सारे इंग्रेडिएंट्स आटे के लिए हमारे रेडी हो चुके हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो है यहाँ पे ऐड करेंगे हम थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक के बिना तो सारे मसाला का कोई वजूद नहीं है। तो नमक हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। देन फिर यहाँ पे मोइन के लिए तेल ऐड करना है। तो हमने दो एक टेबल स्पून तेल का इस्तेमाल किया है, जो आटे की हमारी क्वांटिटी है, ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि हमें इसे ना फ्राई करना है ऐसा कुछ नहीं, पर थोड़ी सी मात्रा में। और इन सारी चीज़ों को आटे के साथ अच्छे से मिक्स करना है। पहले आप बिल्कुल भी पानी ना डालें, हमने जो मिर्ची का पेस्ट डाला है उनको एंड तेल को, सारी चीज़ों को हाथ की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा लगा लेना है। एक नॉर्मल डो लगाना है जो हमारा रोटी का लगता है, बस ना बहुत ज़्यादा टाइट ना बहुत ज़्यादा ढीला होना चाहिए। तो इस तरह से आप थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आटे को अच्छे से मसल के लगा लीजिए। तो यहाँ पे आप धनिया की जो पत्तियाँ होती हैं हरी, वो भी डाल सकते हैं। अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं थी तो मैंने ऐड नहीं किया है। तो ये मेरा जो आटा है वो लगकर एकदम तैयार है। अब इसे हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं। तो इससे हमारे लिए क्या है, पराठे या रोटी जो भी हम बना रहे हैं वो बहुत ईजी हो जाएगा। इसको आप दोनों अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं, किसी भी शेप में आप बना सकते हैं। तो इस तरह से हम सारे लोइयाँ जो है एक-एक करके बनाएंगे। और यहाँ पे फिर हमें ऐड करना, हम सिर्फ यहाँ पे नॉर्मल जो रोटी बनाते हैं बस वैसा ही बनाएंगे, अदरवाइज आप तेल लगा के इसको फोल्ड करके भी बना सकते हैं। ये जो मैंने मसाला ऐड किया है, जो तरीके से जो मैंने पेस्टल में कूट के, यही सबसे बड़ा राज है। इसके कारण इसका जो टेस्ट है काफ़ी ज़्यादा चेंज हो जाता है जो नॉर्मली हम खाते हैं।
तो एक बार आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो मैंने यहाँ पर एक नॉर्मल आटे की सहायता से यानी सूखे आटे को डस्ट करते हुए इस तरह से इस रोटी को पूरी तरह से बेल लिया है। तो यहाँ पे मेरी रोटी एकदम तैयार है। आप चाहे तो थोड़ी सी दो चार रोटियाँ एक साथ बना के भी गैस का फ्लेम ऑन कर सकते हैं या एक बनाते हुए दूसरे को आप तवे पे सेक सकते हैं ऑयल लगाते हुए। तो मैं यहाँ पे दूसरा भी आपको बना के बता देती हूँ। अगर आप दूसरा बनाना है तो राउंड बना लीजिए, साथ में यहाँ पे आप ऑयल ऐड कर लीजिए। और इस तरह से यहाँ पे आप या तो इसको थ्री फोल्ड वाला नॉर्मल हम जो पराठा बनाते हैं वैसे बना सकते हैं या फिर आप इसे इस तरीके से भी बना सकते हैं। इससे क्या होगा कि जब आपका पराठा अच्छे से सीख जाएगा या thepla जो भी आप इसे बोलते हैं तो वो बाद में बहुत ज़्यादा खुला खुला और बिखरा बिखरा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा, क्योंकि हमने इसमें मोयन भी डाला है तो बहुत मज़ा आने वाला है। तो इस तरह से आप इसे फोल्ड करते हुए पूरी तरह से फोल्ड कर लीजिए और यहाँ पे ये वाला प्रोसेस आपको फॉलो करना है बस इस तरह से। तो वापस ये हमारा लगभग एक लोई के आकार का बन के रेडी है। वापस से हमें इसे बेलना होगा। तो ये थोड़ी डबल मेहनत है। अगर आप इंटरेस्टिंग रेसिपी या किसी स्पेशल पर्सन के लिए करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अदरवाइज नॉर्मल पराठा भी बना सकते हैं, क्योंकि टेस्ट में दोनों में आपको सेम मिलने वाला है। बस ये है कि थोड़ा सा ये दिखने में अच्छा लगेगा और थोड़ा सा ये क्रंची टाइप और ज़्यादा खुला खुला सा बनेगा, मतलब काफ़ी बिखर जाएगा आप जब बनाएंगे। तो इस तरह से ये प्रोसेस। देन यहाँ पे एक आयरन का मैंने तवा लिया है, इस पे इसको ऐड कर देंगे और यहाँ पे आपको दोनों ही तरफ से अच्छे से इसे सेक लेना है। तो आप देख सकते हैं मेरा गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम हाई है, ना हाई है ना लो है। यहाँ पे चम्मच की सहायता से मैं तेल ऐड कर रही हूँ, अगर आप अप्लायर से करें तो भी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इस तरह से पूरे पे तेल लगा दीजिए और इसे इस तरह से पलट पलट के दोनों ही तरफ अच्छे से सेक लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कितना जल्दी सीख गया है मोइन की वजह से, और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत सॉफ्ट बनने वाला है। इसे आप चाय के साथ या फिर कोई और चटनी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और बच्चों को भी हमें इस तरह की जब वो चीज़ें खाना पसंद करते हैं कुछ, तो गेहूं के आटे की चीज़ें बना के देना चाहिए, मैदे की बनाने के बजाय, तो ये हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो इस तरह से मैंने सारे थेपले बना के रेडी कर लिए हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार। और एक अदरक वाली चाय अगर हो तो ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार हो जाते हैं। तो एक बार आप इस तरीके से इसे बना के देखिए और साथ में अगर आप घी लगा के खाना चाहते हैं, अगर आपके पास देसी घी है तो गरम-गरम पे पूरी रोटी पे लगा दीजिए, वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगी दो पाँच मिनट बाद और बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। तो दोस्तों ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर आपको पसंद आती है या इससे रिलेटेड आपके कोई भी कमेंट या अपने पॉइंट ऑफ व्यू है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।